जेड स्क्वायर ट्रांसफॉर्मेशन है और इसमें हम क्या कर सकते हैं, देखो एक तो डी डब्ल्यू और डी जेड इसने एक निकालने का तरीका बताया कि अगर ये जीरो नहीं आ रहा है तो एक conformal mapping है। conformal mapping की पहचान के लिए इसने तरीका ये बताया है कि डी डब्ल्यू और डी जेड जो है जीरो नहीं होना चाहिए। D W over D Z is not equal to zero except at z equal to zero. तो इसका मतलब है कि ये एक conformal mapping है, hence W equal to Z square is conformal mapping. अच्छा, अब फिर इसमें z equal to x plus I y रख के और इसे सोल्व करते हैं। W को लिख लेंगे u plus आई वी और z को लिख लेंगे x plus आई वाई और उसका इस होल स्क्वायर निकाल लेंगे, तो ये हो जाएगा x square minus y square plus two I x Y, और यहाँ से u की वैल्यू निकल जाएगी हमारी x square minus y square और v की वैल्यू निकल जाएगी टू एक्स वाई। ठीक है, तो ट्रांसफॉर्मेशन तो उसी तरीके की है ये। अब ये कहता है कि मान लिया x इक्वल टू ए, एक लाइन है x इक्वल टू ए, इसका ट्रांसफॉर्मेशन हमें देखना है x equal to A line का, तो ये हो जाएगा हमारा u equal to, यहाँ से निकालेंगे तो ये a square minus y square निकलेगा और v equal to हो जाएगा टू ए वाई। और इसको अगर हम इधर ट्रांसफ़र कर दें तो यहाँ से देखो y की वैल्यू क्या है, v upon two ए, इसमें रखें तो जब इसमें रखेंगे u equal to है a square minus y square, y की वैल्यू यहाँ से है v square upon four A square हो जाएगा ये। और ये देखो u में तो वन पावर है और v में टू पावर है, तो इसका मतलब ऐसा कब संभव हो सकता है, यहाँ से निकल जाएगा। इसे सोल्व करने पर v square की वैल्यू क्या निकलेगी, u minus a square minus four A square और u minus ए स्क्वायर, ये निकल के आ जाएगा। और ये v में टू है पावर और u में वन है, तो इसका मतलब v और u axis अगर लेते हैं तो ये एक पैराबोला की इक्वेशन आ रही है। ठीक है ना, ये अब पैराबोला की इक्वेशन है, तो इसका मतलब है अगर x equal to A line है कोई, तो x equal to A line का ट्रांसफॉर्मेशन एक पैराबोला बनता है। X equal to A line की ट्रांसफॉर्मेशन जो है एक पैराबोला बनता है ये। और With its vertex at a square and zero. इसका जो वर्टेक्स होगा वो यहाँ से निकालते हैं, फोर ए से निकालते हैं इसे कंपेयर करके। तो इसका वर्टेक्स होगा ए स्क्वायर जीरो पर, फोकस ओरिजिन पर होगा और symmetrical about the real axis. तो जब हम इसे बनाएंगे, देखो इसमें माइनस है तो माइनस होने की वजह से पैराबोला इधर को बनेगा, ठीक है, माइनस है ना तो इसलिए पैराबोला इधर बनेगा। और इसका वर्टेक्स कहाँ पर था, ए स्क्वायर जीरो पर, ये इसका वर्टेक्स हो गया ए स्क्वायर जीरो, और फोकस ओरिजिन पर आ गया इसका। यहाँ से इसे इक्वल टू करेंगे ना तो ये हमारा, ये इक्वल टू जीरो करने पर निकलेगा इसका वर्टेक्स। ध्यान करो y square equal to minus four x जैसे लिखते थे हम, तो उसमें अगर हमें वर्टेक्स निकालना हो तो एक्स इक्वल टू जीरो, तो यहाँ से इसे इक्वल टू जीरो करेंगे, ये you axis है हमारी, ये we axis है, तो ये ए स्क्वायर जीरो पर तो आ गया इसका वर्टेक्स, है ना, ये वर्टेक्स है, और फोकस ये इसका ओरिजिन पर आ गया। और फोकस के लिए क्या करते थे बताओ, फोकस। तो इस तरह से हमें ये जो है, हमें यही देखना है कि एक्स इक्वल टू ए जो लाइन है वो उसकी इमेज पैराबोला बनती है। तो इसी तरह कई सारे क्वेश्चन इसने पूछ रखे हैं एक्स इक्वल टू ए लेके ही। अगर टू ए लाइन है, ये एक्स इक्वल टू ए और ए लाइन है x equal to B line, तो x equal to A line का तो ये बनता है, और अगर बी लाइन है इधर दूसरी लाइन है तो फिर ये बन जाता है इसका इस तरह से। ये जो इसका शैडो कर देंगे, ये वाला रीजन इसका परमिसिबल रीजन है या रिक्वायर्ड एरिया है ये। अगर हमें निकालना होता है इसका ट्रांसफॉर्मेशन कैसे बनता है ए से बी तक, तो इसने एक जगह x equal to lambda line भी ली हुई है, तो वो तो एक ही बात है, x equal to A x equal to lambda. तो इस तरह से पैराबोला बनता है इसका। हमें ट्रांसफॉर्मेशन निकालनी है डब्लू की, कि डब्लू प्लेन में अगर कोई इमेज है तो उसकी जेड प्लेन में इमेज क्या बनेगी, ये निकालना चाहते हैं हम। तो, तो डब्लू प्लेन में इसमें एक तो ये लाइन इसने दी हुई है कि you equal to ए और u equal v equal to b, इस तरह से कोई लाइन है, उसकी हमें इमेज निकालनी है you equal to और v equal to B line की। तो इसे जब निकालने के लिए हम क्या करेंगे भाई, z equal to root W इसका स्क्वायर कर लो एक बार, तो z square equal to W हो जाएगा। जेड की वैल्यू रख लेंगे हम एक्स प्लस आई वाई, इसका होल स्क्वायर और equal to W equal to रख लेंगे हम u plus I V, इसका स्क्वायर करेंगे तो कंपेयर करेंगे तो u की वैल्यू तो आ जाएगी हमारी x square minus y square और v की वैल्यू क्या आ जाएगी टू एक्स वाई। अब ये कह रहा है u equal to A line है अगर कोई, उसकी इमेज क्या बनेगी, तो ये हो गया x square minus y square equal to A, और ये हमारा रेक्टेंगुलर हाइपरबोला होता है ये, ठीक है। हाँ, अब तो ये थी लाइन हमारी u equal to A v equal to B, यानी कि अगर कोई लाइन इस तरह से है डब्लू प्लेन में है, तो जब जेड प्लेन में वो बनेगी line u equal to A v equal to B, तो हाँ u equal to A line है, अगर u equal to A line है, ये you axis है, ये we axis है, और ये u equal to A line है, तो इसका जो ट्रांसफॉर्मेशन, जो इसकी इमेज होगी, ये डब्लू प्लेन था और ये जेड प्लेन, तो जेड प्लेन में ये इस तरह से बनेंगे फिर ये rectangular hyperbola x square minus y square equal to A. तो अगर u equal to A line है तो उसका, उसकी जो इमेज है x square minus y square equal to A. एक ये सवाल तुम्हारा पूछ रखा है। और v ये इसने दिया हुआ है फिफ्थ में w equal to one by two और z plus one upon z, तो डी डब्ल्यू और डी जेड निकाल लेंगे और ये हो जाएगा वन बाई टू तो बाहर है, जेड का वन हो गया और इसका minus one upon z square हो गया, और वन ये हो गया to Z square, LCM लेंगे इसका और जेड स्क्वायर माइनस वन। और ये कन्फर्मल के लिए क्या था कि इस कन्फर्मल एक्सेप्ट एट ये जीरो नहीं होना चाहिए, तो जीरो अगर इसे करते हैं z square minus one equal to zero, तो जेड स्क्वायर इक्वल टू वन और जेड इक्वल टू आ गया प्लस माइनस वन, तो इस conformal except at plus minus one ये निकाल देंगे। Conformal at except at z equal to plus minus one, ये हो गया। इसमें से ट्रांसफॉर्मेशन इसमें दी हुई है w equals to E to the power z, हम्म, और इनकी अगर डी डब्ल्यू और डी जेड निकालते हैं तो ये वैल्यू कभी भी जीरो नहीं हो सकती, D W over D Z अगर हम निकालते हैं तो वो यही आएगा e to the power z, और ये वैल्यू कभी भी जीरो नहीं होती। जीरो होती है तो कब? जब जेड की वैल्यू माइनस इन्फिनिटी पर हो, ठीक है, केवल तब जीरो हो सकती है बस। अच्छा, इसको अगर हम लिखें W equal to rho e to the power I phi और जेड की वैल्यू लिख लें एक्स प्लस आई वाई, या इसको लिख लें e to the power x into e to the power I Y, इसको कंपेयर करें तो रो की value e to the power x है और फाई की वैल्यू वाई है, ये हो सकती है कंपेयर होने के बाद। अच्छा, इसमें अगर वाई को हम कोई कांस्टेंट नंबर ले लें, ठीक है ना, y इक्वल टू, देखो फाई है, ये फाई का मतलब ये एंगल है, है ना, तो y को अगर हम कांस्टेंट अल्फा ले लिया हमने, और अल्फा की वैल्यू अगर हम कह रहे हैं कि ये जीरो से टू पाई के बीच में है, y इक्वल टू अल्फा है और अल्फा जीरो से टू पाई के बीच है, तो e to the power x increases from zero to infinity, ठीक है। E to the power x की वैल्यू तो हमेशा, अ, जो भी कुछ वैल्यू निकालेंगे पॉजिटिव होगी और इंक्रीज होती जाती है, जैसे एक्स की वैल्यू बढ़ती जाएगी तो e to the power x की वैल्यू भी बढ़ती जाती है, from minus infinity to plus infinity. Image of the line y equal to alpha, अगर हम y equal to alpha line लेते हैं, ये ला-, y equal to line alpha होगी, जेड प्लेन है ये, ये है हमारा जेड प्लेन, और इसमें लाइन है y equal to alpha, alpha से मतलब जैसे हमने ले लिया pi by two, y equal to pi by two, और पाई बाई टू हम पाई की वैल्यू रख लेंगे three point one four, two से डिवाइड करेंगे तो y की वैल्यू आ जाएगी पाई बाई टू कह रहे हैं ना हम, तो वन पॉइंट फाइव सेवन, तो वन पॉइंट फाइव सेवन डिस्टेंस पे ये हमने y equal to alpha line ले ली है कोई। तो इसकी इमेज हम डब्लू प्लेन में चाहते हैं निकालना, तो जब डब्लू प्लेन में इसकी इमेज देखेंगे तो इस द रे ये निकलेगी फाई इक्वल टू अल्फा, यहाँ से ये हम डब्लू प्लेन में लेंगे तो फाई इक्वल टू अल्फा, तो अल्फा की वैल्यू पाई बाई टू रखेंगे तो phi equal to pi by two आ गया वो, और phi equal to pi by two का मतलब है फाई यहाँ पे एंगल है, यहाँ पे तो वैसे वैल्यू थी हमने, यहाँ पे ये एंगल है, तो ये लाइन इस तरह से phi equal to alpha line बन जाएगी। ये जितना एंगल यहाँ लिखा था पाई बाई टू है, तो यहाँ ये लाइन बन गई phi equal to alpha line. तो ये डब्लू प्लेन है हमारा। तो इस तरीके से हम अगर जेड प्लेन में लेते हैं तो उसकी इमेज, किसी लाइन की image which is parallel to X axis is a line, radial line. ये रेडियल लाइन है, रेडियस वेक्टर जैसे होता था ना जो ओरिजिन से लाइन होके जा रही है, ये इस तरह से रेडियल लाइन में इसका ट्रांसफॉर्मेशन हो जाता है। तो यही हमारा वो क्वेश्चन है इसी तरीके का। तो hence the line parallel to X axis in the Z plane correspond to radial lines in the W plane.
और फिर आगे ये इसने कुछ और भी थोड़ा सा बताया है। अगर ये लाइन, ये if the line y equal to alpha moves to y equal to beta, अगर ये y इक्वल टू अल्फा से y इक्वल टू बीटा के बीच में है, ये वाली है, ये वाला एरिया है मान लिया, तो फिर ये चेंज होके उधर भी चेंज हो जाएगा इस तरह से, फाई इक्वल टू अल्फा से फाई इक्वल टू बीटा हो जाएगा। तो फिर ये रेडियल लाइन, ये रेडियल एरिया हो जाएगा, फिर ये इस तरह से इसका ट्रांसफॉर्मेशन हो जाएगा। तो अगर क्वेश्चन आता है ना थोड़ा थोड़ा सा चेंज करके, तो ऐसे भी तुम कर सकते हो इसे। और इन पर्टिकुलर बस ये आसान से आ रहे हैं। W equal to Z to the power one over alpha, इसमें अगर हम W और Z को लिख लेते हैं, भाई Z तो हमारा होता ही है R e to the power I theta, और W को इसी की फॉर्म में ऐसे लिखते हैं तो रो और e to the power I phi. अब हम यहाँ पे रखेंगे तो rho e to the power I phi equal to R e to the power I theta to the power one upon alpha. और इसको अब लिख लेंगे हम R to the power one over alpha और e to the power I theta upon alpha, और rho e to the power I phi compare करेंगे तो रो की वैल्यू are आ जाएगी और आई फाई इक्वल टू ये यानी कि phi equal to theta over alpha, तो rho equal to R to the power one by alpha, ठीक है, phi equal to theta over alpha. ये इस तरह से हमारे, हमने रो और फाई की वैल्यू निकालनी है। अब इनके ट्रांसफॉर्मेशन अगर हमें निकालने हैं तो देखो when are is constant, तो जब आर कांस्टेंट है तब क्या होगा, जब आर कांस्टेंट है तो रो इक्वल टू आर है और हमारा z equal to R e to the power I theta, इसका मतलब ये एक सर्कल है, ये सर्कल की तो इक्वेशन लिखते हैं हम, ये z equal to R e to the power I theta. तो अगर हमारा आर कांस्टेंट रहेगा तो इसका मतलब वो सर्कल जो है वो उसकी रेडियस कांस्टेंट रहेगी। अगर ये जेड प्लेन में है कोई सर्कल तो डब्ल्यू प्लेन में भी एक कांस्टेंट रेडियस का सर्कल ही बनेगा। अगर हमारा आर कांस्टेंट है तो रो की वैल्यू है ही R to the power one over alpha. तो आर के वजह से टू ले ली हमने, थ्री ले ली, तो उसकी पावर वन ओवर अल्फा रहेगी। और इसी तरह से अगर ये सर्कल है तो इधर भी एक सर्कल बनेगा, इसकी रेडियस ये होगी, इसकी रेडियस तो आर है और इसकी रेडियस हो जाएगी R to the power one over alpha. अच्छा, ये एक, एक इसमें एक कंडीशन दी है स्पेशल कि if R equal to one, तो अगर आर इक्वल टू वन है उस केस में रो की वैल्यू वन हो जाएगी। तो अगर ये यूनिट सर्कल है जेड, जेड प्लेन में तो डब्लू प्लेन में भी एक यूनिट सर्कल ही होगा, ठीक है। फिर है व्हेन थीटा इज कांस्टेंट, ये तो था आर कांस्टेंट है अगर, तो अगर आर कांस्टेंट है तो ये कंडीशन बनती है। और व्हेन थीटा इज कांस्टेंट, जब थीटा कांस्टेंट है तब अगर थीटा कांस्टेंट है उस केस में मान लिया बीटा है, थीटा की वैल्यू जो है वो बीटा है। अगर थीटा की वैल्यू बीटा है तो हम यहाँ पे रखेंगे फाई इक्वल टू क्या आ जाएगा ये? बीटा और अल्फा। इसमें रखने पर फाई की वैल्यू बीटा अपॉन अल्फा आ गई है। When theta equal to zero. अच्छा अगर कुछ स्पेशल केस देखते हैं हम, मान लिया थीटा इक्वल टू ज़ीरो रखा हमने, थीटा इक्वल टू ज़ीरो, तो थीटा इक्वल टू ज़ीरो पर फाई की वैल्यू क्या आएगी? ज़ीरो। और अगर थीटा की वैल्यू लेते हैं हम पाई अल्फा, अगर थीटा की वैल्यू पाई अल्फा ले रहे हैं तो फाई की वैल्यू क्या आ जाएगी? पाई। तो इसका मतलब है कि अगर हमारा जेड प्लेन में कोई सर्कल है, जेड प्लेन में अगर कोई सर्कल है और तो जब डब्लू प्लेन में जाएंगे जो उसकी इमेज होगी वो थीटा इक्वल टू ज़ीरो से theta equal to pi alpha, theta equal to zero से theta equal to pi alpha या फाई, ये तो हो गया हमारा जेड प्लेन। डब्लू प्लेन में हो गया फाई इक्वल टू ज़ीरो से फाई इक्वल टू पाई, तो फाई इक्वल टू ज़ीरो से फाई इक्वल टू पाई देखो इस तरह से बन जाएगी ये। आ, ये डब्लू प्लेन है तो फाई इक्वल टू ज़ीरो तो ये लाइन होगी और फाई इक्वल टू पाई ये लाइन हो जाएगी। तो इस तरह से ये एक सर्कल बनता है, सेमी सर्कल, डब्लू प्लेन में एक सेमी सर्कल बनता है। अगर यहाँ ये एक सेक्टर है जो इसने वेज के रखा है, एक wedge theta equal to zero, देखो मैं जेड प्लेन में भी दिखाता हूँ। जेड प्लेन में अगर हम ये लेते हैं थीटा इक्वल टू ज़ीरो से theta equal to pi alpha, यानी थीटा इक्वल टू ज़ीरो ये हो गया, theta equal to pi alpha मान लिया ये हो गया, तो ये एक वेज बना है, है ना। और इसकी जो इमेज होगी डब्लू प्लेन में, ये तो है जेड प्लेन और ये है हमारा डब्लू प्लेन, तो डब्लू प्लेन में ये वाली इमेज बनती है इसकी। तो अगर z equal to one to the z to the power one over alpha अगर ट्रांसफॉर्मेशन है तो उसके द्वारा क्या क्या इसमें चेंज होते हैं ये बताया है। अब।